कैसा लग रहा है ये इफ़ेक्ट देखने में? मज़ा आ रहा है ना? एक्चुअली आप में से कुछ लोग तो जानते ही होंगे कि कुछ दिनों से ना Ranbir Kapoor की इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें उन्होंने ना केक के ऊपर आग लगाई, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही थी कि कैसे किया उन्होंने, क्या बना केक का। तो मैंने आज वही flambé cake ट्राई किया है अपने स्टाइल में, जिसमें मैंने कोई भी Maida यूज़ नहीं किया है। Chocolate truffle cake बनाया बिना मैदे गेहूं के आटे के साथ, और वही फ्लैम्बे इफेक्ट यानी कि ये fire cake बनाएंगे हम उसके साथ, जो करने में बहुत मज़ा आता है। तो आप भी ट्राई करिएगा इस इफ़ेक्ट को और इस केक को, और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छा, वैसे तो इस केक के लिए ना आप अपनी मनपसंद कोई सी भी चॉकलेट स्पॉन्ज बना सकते हो, जैसे भी आप रूटीन में बनाते हो, बट जो चॉकलेट स्पॉन्ज मैंने बनाई है बिना मैदे की, उसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ मैं आपके साथ। तो इसके लिए सबसे पहले एक बोल में मैंने लिया है आधा कप जितना हल्का गर्म दूध। ये दूध इतना सा ही गर्म है कि इसे हम आराम से हाथ लगा सकते हैं। और इसमें डाल देना है एक छोटा चम्मच जितना विनेगर यानी कि सिरका। आप सेम क्वांटिटी नींबू के रस की भी डाल सकते हैं। और साथ में ना मैंने इसमें एक छोटा सैशे यानी कि ये दो रुपये वाला जो कॉफ़ी का सैशे मिलता है ना मार्केट में, ये डाल दिया है। हल्की सी कॉफ़ी अगर आप अपने चॉकलेट केक्स में ऐड करेंगे ना तो उसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, आप ट्राई करके देखिएगा। तो बस इसे मिक्स करना है और इस दूध को पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा फट जाए। और इतनी देर में सबसे पहले हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए ना मैंने छः इंच का एक एल्यूमिनियम केक टिन लिया है, आप कोई स्टील का डिब्बा भी ले सकते हो केक बनाने के लिए। बस मोल्ड को हमें ऑयल से ग्रीस करना है और फिर इसमें बटर पेपर लगा के इसे ग्रीस करेंगे तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। अब रूटीन की तरह मैं इस केक को भी आपको कढ़ाई में बनाकर दिखा रही हूँ। तो अगर आप भी कढ़ाई में बना रहे हैं तो इसके लिए आपको एक मोटे तले की कढ़ाई में नमक डालना है, कोई स्टैंड या फिर प्लेट को उल्टा करके रख दो और फिर इसे ऊपर से ढक देंगे और इसमें मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक गर्म कर लेंगे। और इतनी देर में अब ये जो दूध हमने एक साइड पर रखा था ना, अब आप देख रहे हो कि ये दूध जो है ये फट गया है। इसमें अलग-अलग से ये गांठें सी दिख रही होंगी ना आपको, तो ये बन गया है हमारा होममेड बटर मिल्क। तो आप इस तरह से बटर मिल्क बना लीजिए या फिर मार्केट से लाके बटर मिल्क वो भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, अब इसमें हम डाल रहे हैं एक चौथाई कप जितना ऑयल और साथ में मैंने डाला आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच जितनी पिसी हुई चीनी। इन सारी चीज़ों को ना पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तीस चालीस सेकंड तक। इसमें एकदम अच्छे से क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा और ये मिक्सचर एयरी हो जाएगा। और मिक्स करने के बाद अब इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे जिसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। मैंने इस केक को गेहूं के आटे के साथ बनाया है, आप चाहो तो सेम क्वांटिटी मैदे की भी ले सकते हैं। और साथ में डालेंगे कोको पाउडर एक चौथाई कप जितना। और मेरे पास ना आज लाइट और डार्क वाला कोको पाउडर थोड़ा थोड़ा सा रखा था दोनों, तो मैंने दोनों को मिक्स करके यूज़ किया है। आपके पास जो भी कोको पाउडर हो आप वो यूज़ कर लीजिएगा। और एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें बेकिंग पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच जाएगा बेकिंग सोडा, क्योंकि हमने विनेगर ऐड किया है ना, इसीलिए हम बेकिंग सोडा थोड़ा सा कम रखेंगे। और एक पिंच नमक डाल के इन सारे इंग्रेडिएंट्स को छान लेना है। आ इसके बाद अब हम किसी स्पैचुला के साथ इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है स्टेज पर।
तो बस मिक्सचर अभी ड्राई है, इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे। तो तकरीबन आधा कप दूध मैंने और ऐड कर दिया है। थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। तो हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख रहे हो कि रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी है। तो अब गेहूं के आटे का केक हो या फिर मैदे का, आपको नॉर्मल कंसिस्टेंसी रखनी है। और इस मोल्ड को, सॉरी, इस बैटर को मैंने मोल्ड में डाल दिया है। मोल्ड को थोड़ा सा टैप कर लेंगे। आ इसके बाद अब इतनी देर में ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी ना, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो मैं कढ़ाई में बेक कर रही हूँ इस केक को। इसे हम लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे। तकरीबन 35 से 40 मिनट लग जाएंगे इस केक को आपको प्रॉपरली बेक करने के लिए। बट हाँ, टाइमिंग थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं। 30 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आप इस केक को ओवन में बेक करना चाहते हैं तो आपको इसको प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री पर बेक करना है 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ जाएगी। तो इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 40 मिनट हुए हैं। आप देख रहे हैं कि केक कितना अच्छे से फूल गया है। सेंटर में जब मैं टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रही हूँ तो ये भी बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के थोड़ी देर के लिए एक रैक पर रख देंगे ताकि जो केक है ना ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए और फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो जब तक हमारा ये केक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए फ्रॉस्टिंग की तैयारी कर लेंगे, जिसके लिए मुझे बनाना है चॉकलेट गनाश। और इसके लिए मैंने 250 ग्राम्स जितनी डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है। आप मिल्क कंपाउंड चॉकलेट या फिर दोनों को मिक्स करके भी ले सकते हो। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ 125 ग्राम अमूल फ्रेश क्रीम। ये अमूल फ्रेश क्रीम है ब्लू पैक वाली। आप चाहो तो अगर आपके पास ये नहीं है, व्हिपिंग क्रीम रखी है घर में, तो वो भी यूज़ कर सकते हो, सेम क्वांटिटी। इन दोनों चीज़ों को हमें मेल्ट करना है। माइक्रोवेव यूज़ कर सकते हो या फिर इस तरह से डबल बॉयलर मेथड। इसके लिए एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को गर्म करके फ्लेम को लो करना है और इसके ऊपर ये बोल रख देंगे। और अब इसे लो फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते रहेंगे। हीट की वजह से चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो बस थोड़ी देर में हमारी ये चॉकलेट मेल्ट हो गई है और हमारा ये चॉकलेट गनाश तैयार हो गया है। अब इस गनाश को ना हम 20-25 मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं। फ्रिज में रखना है ताकि ये जो गनाश है ना थोड़ा सा सेट होके स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाए। आ इसके बाद अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये स्पॉन्ज भी अब बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है, इसे डीमोल्ड कर लेना है। तो चाकू से साइड्स को अलग करेंगे और फिर इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। बटर पेपर को हटा देना है। अब इस केक का टेक्सचर देखिए आप आप देख रहे हैं कि कितनी एकदम परफेक्ट जाली आई है इसमें, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। एक्चुअली मेरा ये केक अभी पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ था, मुझे थोड़ी सी जल्दी है तो मैंने जल्दी निकाल लिया है इसे। बट आटे से बनाइए या फिर मैदे से, आपका एकदम परफेक्ट केक बनेगा। अच्छा, इस केक को अब हम पहले लेयर्स में कट कर लेते हैं। तो ऊपर का ये अनइवन पार्ट मैंने निकाल दिया है, अंदर एकदम परफेक्ट जाली है, आप देख सकते हैं। आ, इसके बाद अब इस केक को मैं तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ, जिसके लिए दो कट्स लगा के ना मैं थ्रेड से कट करती हूँ अपनी लेयर्स को। इसे एकदम परफेक्ट और फाइन लेयर्स आती हैं। आप जैसे चाहो वैसे कट कर सकते हो। तो बस हमारी ये तीनों लेयर्स आ गई हैं। आ, इसके बाद अब ये जो गनाश हमने फ्रिज में रखा था ना, इसे रखे हुए तकरीबन 20-25 मिनट हुए हैं। अब आप देख रहे हो कि ये थोड़ा सा सेट हो गया है। तो इस गनाश को ना चम्मच से या फिर किसी विस्क के साथ हम इसे बस एक मिनट तक थोड़ा सा विप कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा लाइट हो जाए।
तो बस गनाश को मैंने विप कर लिया है, एक मिनट तक ही विप किया है और आप देख रहे हो कि क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स बन रही हैं इसमें। तो बस गनाश भी तैयार है। अब हम अपने केक की आइसिंग शुरू कर लेंगे। इसके लिए सबसे पहले केक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा ये गनाश लगाएंगे और इसके ऊपर रखेंगे अपनी केक की पहली लेयर और इसे मॉइस्ट करेंगे शुगर सिरप के साथ, जिसके लिए मैंने पानी में चीनी को घोल लिया था, तो ये शुगर सिरप बन गया है। इसके ऊपर अब हम लगाएंगे अपनी ये गनाश की एक लेयर। तो आप देख रहे हो कि अब ये जो गनाश पोरिंग कंसिस्टेंसी में था, अब सेट होने के बाद स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में है। तो बस इसे थोड़ा सा स्प्रेड कर लेंगे और फिर इसके ऊपर रखेंगे केक की सेकेंड लेयर और फिर से इसे मॉइस्ट करेंगे और इन सारे स्टेप्स को हम रिपीट करेंगे। यहाँ मैं आपसे एक स्पेशल रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं, आपके लिए यूज़फुल हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि सारी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँच सकें और ये बिल्कुल फ्री है। तो बस केक की टॉप लेयर रख के इसको भी मैंने मॉइस्ट कर लिया है शुगर सिरप से। अब हम अपने इस केक के ऊपर थोड़ा थोड़ा गनाश लगा के पहले हल्के हल्के गनाश से कोटिंग कर लेंगे और फिर पूरे केक के ऊपर गनाश लगा के ना मैं इसको थोड़ा सा फिनिश कर रही हूँ। अच्छा, गनाश की ना प्रॉपर फिनिशिंग के लिए एक टिप बताती हूँ मैं आपको कि आप ना गर्म पानी ले लीजिए और इसमें अपने स्पेचुला को डिप करिए। कुछ सेकंड्स तक डिप करने के बाद फिर इसे निकाल के कपड़े से पोंछ लीजिए और फिर इस गर्म स्पेचुला से आप अपने गनाश को फिनिश करिए। बहुत अच्छी और एकदम ईजी फिनिशिंग हो जाएगी। तो बस इस तरह से इस केक को थोड़ा सा फिनिश करने के बाद अगर आपके पास गनाश बच गया हो तो साइड से उसके साथ पाइपिंग कर लीजिएगा, बट मेरे पास गनाश नहीं बचा है तो मेरे पास थोड़े से चोको चिप्स थे तो मैं यही लगा रही हूँ इस केक के साइड पर। आप जैसे चाहो अपने केक को बना सकते हो। मुझे आज Chocolate truffle cake बनाना था इसलिए मैंने पूरी आइसिंग की है। आप सिंपल सा स्पॉन्ज बना के उसके सिर्फ ऊपर गनाश लगा दोगे ना तब भी आपका काम चल जाएगा। ये रणबीर कपूर वाला केक ट्राई करने के लिए, बट मुझे चॉकलेट ट्रफल के साथ ट्राई करना था तो मैंने ये बनाया है। तो बस ये केक बना के अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख देंगे ताकि गनाश थोड़ा सा सेट हो जाए और फिर हम फाइनल इफेक्ट देखेंगे इसके ऊपर। अच्छा, अब फाइनली बारी आती है इस flambé cake के ऊपर वो फायर इफेक्ट देने की, जिसके लिए ना हमें कोई भी इन्फ्लेमेबल सब्सटेंस चाहिए, यानी कि एक ऐसी चीज़ जो आग पकड़ सके। तो जैसे कि उस वीडियो में भी दिखाया गया था और मैंने भी यहाँ पर ये अल्कोहल ली है। अल्कोहल में आप विस्की, वाइन, रम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये विस्की ली है। करना क्या है कि या तो दो तरीके हैं, या तो जैसे उस वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप देख रहे हैं कि पहले उन्होंने अल्कोहल डाली उसके ऊपर और फिर किसी भी लाइटर या फिर आप मैच बॉक्स के साथ उसको आग लगाइए और वो आग पकड़ लेगी अल्कोहल। या तो इस तरह से कर सकते हैं, बट एक बहुत ईजी तरीका है जिसे परफेक्ट इफेक्ट आता है। तो इसके लिए ना करना क्या है कि जो विस्की, वाइन, रम जो भी आप ले रहे हो ना उसको एक करछी में निकाल लेंगे और फिर इसके बाद इसको पहले थोड़ा सा गैस के ऊपर ना हल्का सा गर्म कर लेंगे। जैसे ही आपको लगे कि इसमें हल्की हल्की सी फ्लेम जलने लगी है, साथ के साथ हम इसे गैस से हटा लेंगे और इस अल्कोहल को डाल देंगे हम फटाफट से अपने इस केक के ऊपर।
वाओ, अब देख रहे हो कि कितना अच्छा परफेक्ट इफेक्ट आया है इसके ऊपर ये fire cake वाला, और देखने में कितना मज़े का लग रहा है ना ये। तो दोनों तरीकों में से कोई भी तरीका फॉलो कर लीजिए, दोनों से परफेक्ट इफेक्ट आएगा। मुझे ये वाला इजी लगता है तो मैं इस तरह से करती हूँ, और मुझे ना ये करने में इतना मज़ा आ रहा था कि मन कर रहा था कि इसको वापस से एक बार फिर से करूँ। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये देखने में। अच्छा, अब आप में से काफ़ी लोग सोचेंगे कि अल्कोहल डालने के बाद अब इस केक का क्या होगा, तो जो आग हमने लगाई है उस वजह से अल्कोहल इवेपोरेट हो जाएगी और आपका केक बहुत यमी लगेगा आपको। तो आप भी ट्राई कर सकते हैं इस ट्रेंडिंग वाले Viral Fire Cake को, काफ़ी मज़ा आता है इस स्टेप को करने में। और एक बार कट करके मैं आपको अंदर का टेक्सचर भी चेक करवा रही हूँ। तो इसके लिए आप देखिए कि आटे का केक था, परफेक्ट सॉफ्ट और स्पॉन्जी जालीदार है, और साथ में ये चॉकलेट ट्रफल की हमने आइसिंग की है। बहुत ज़्यादा यमी बना था ये केक। तो अब आप भी इस केक को ट्राई करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ये fire cake वाले इफेक्ट को ट्राई करिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। और हाँ, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।